प्यारे बच्चों नमस्कार आज की ओनलाइन क्लास में आपका स्वागत है प्यारे बच्चों आज हम कक्षा आठ विशे हिंदी कारिया पुस्तिका के अंदर अध्याय दो पहले की कारिय पुस्थिका में, आपके ये 3 नमबर पार्ट अब ये 2 या गया है, पहले बारा जो था वो कट गया था, इसकी वज़ेसे दूसरा पहला हो गया था और तीसरा दूसरा हो गया, तो इस पार्ट का नम है बस की यात्रा, वो हम करने वाले हैं, तो जो बचे चैनल पर नहीं है या जिन बच्चों ने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले अपने साथियों को सेर जुरूर कर दें तो शुरू करते हैं आज की क्लास तुम्हारे गाउं सहर में आने जाने के कौन-कौन से साधने तो बस, जीप, कार, मोटर साइकल, रेल गाड़ी, ओटो इस में से तुमने किस किस पर सुवारी की है तो प्यारे बच्चों बस, कार, रेल गाड़ी, मोटर साइकल पर मैंने सुवारी की है तुम्हें सबसे अच्छी सुवारी किस की लगती है मुझे रेल गाड़ी की सुवारी सबसे अच्छी लगती है क्यो तुम अपने दोस्तों परिवार के साथ पिकनिक पर तो गए होगे वहाँ खूब बोज मस्ती भी की होगी एक दिन जंगल में की पिकनिक पार्टी हुई चित्र को देखकर अनमान लगाओ कि यह पार्टी कैसी रही होगी तो प्यारे बच्चों इस चित्र को आप देखो एक दिन जंगल में एक पिकनिक पार्टी हुई जिसमें जिराफ दिखाई देरापको हाती सेर बंदर आदी ने भाग लिया पहले सभी ने भोजन किया बाद में खूब मोज मस्ती की साब को सभी अपने अपने घर स्थान पर लोड गए इस आदमी के सास और बल्दान बावना क का सही उप्योग नहीं हो रहा इस पंक्ति में रहे खांकित सब्द किसके लिए आया है तो इस आदमी के सास और बल्दान बावना का सही उप्योग नहीं हो रहा तो कंपनी के हिस्सेदार के लिए आया है यह क्या तुम अपने घर कभी बस या वान के खराब होने कार्ण दे कि देरी से पूंचा सब इस दिसे मेरे आने को लेकर बहुत चिंतित थे। लेखक को छोड़ने आये लोग बस में बैठने की तुलना किस से कर रहे थे। तो मृत्यू से कर रहे थे। क्योंकि बस की दसा बहुत देनिय थी। पार्ट की सरुवात के अंतक लेकर ने बस के बारे में जो बाते बताई उनमें से जो तुमें अच्छी लगे वो लिखो क्या रास्ते में डाकों मिलते हैं, नहीं बस डाकिन है, बस अनभोई है, नहीं नवेली बसों से ज्यादा विश्वशनिया है हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी जैसे सारी बस ही एक इंजन है और हम इंजन के बीतर बैठे हैं जील दीखती है तो सोचता हूँ कि कई बस इसमें गोधा नहें लगा जाए सीट की बोड़ी से ऐसे योग चल रहा था क्यों? बस की देनिये दसाओने के कारण कभी बस की सीट बोड़ी से आगे कभी बोड़ी बस की सीट से आगे निकल जाती कहने का आर्थ है कि बस बहुत ज्यादा पुरानी थी नीचे लिखे वाक्यों को देखो और दोनों वाक्यों में आए बस सबद का आर्थ लिखो विरेज में बस जाने वाली कलतना पहली भारतिय महिला थी तो बसना या निवास करना बसना का आर्थ है अब बस भी करो हेडमास्टर ने डाटते वकार तो बस भी करो का आर्थ है यहां पर रोकने के आर्थ में है नीचे दिये गए वाक्यों का उधार्ण देखो जिन साइरों की आहलत जानते हैं पिरवी जाने तेली पर लेक्र इसी बस में दो। आगे यदी को लेकर बनाने यदी नानी कुछ और कर रही होती तो नाना घर को सिर्फ पर उठा लेती तुम्हारा वाक्या होगा पहले अपना घरे कारी पूरा करो फिर खेलने की बात करो इदर छुटियां सुरू होती है उदर नानी के घर जाने की त्यारी होने लगती है तुम्हारा वाक्या होगा इदर बारी सुरू होती है उदर पकोड़े बनाने की त्यारी सुरू होने लगती है तो आज की क्लास में इतना ही धन्यवाद